जैसा कि दोस्तों आप सभी को तो पता चल ही चुका होगा कि आज के इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं रिजल्ट के ऊपर। तो दोस्तों रिजल्ट के ऊपर एक बहुत बड़ी खबर आई है आज सुबह सुबह, बहुत बड़ी खबर है। बहुत बड़ी खबर क्या है, किस बात की खबर है, क्यों है, पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। तो वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें। सो नमस्कार, मेरा नाम सोनू, आप देख रहे हो education by Gupta ji YouTube channel. हो सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब कर ले और साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा लें ताकि लेटेस्ट आपको वीडियो मिलता रहे बिल्कुल फ्री। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में भी ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें और साथ ही फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट का यह जानकारी प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप सभी को तो पता ही होगा कि कोरोना वायरस की वजह से पूरे देश में काफ़ी समस्या उत्पन्न हो रहे हैं। तो आपको भी यहाँ पे वही बात हम बताएंगे थोड़ा सा डिटेल में। तो यहाँ पे बताया गया कि कोरोना वायरस का बढ़ता खौफ, बिहार बोर्ड ने रद्द की 10वीं की कॉपियों जांचने की प्रक्रिया। तो दोस्तों यह न्यूज अभी अभी आया है। यहाँ पे बताया गया है कि कोरोना वायरस का बढ़ता खौफ, बिहार बोर्ड ने रद्द की 10वीं की कॉपियों जांच करने की प्रक्रिया। और यहाँ पे बताया गया कि corona virus Bihar school education board ने 10वीं क्लास की आंसर शीट की इवैल्यूएशन प्रक्रिया को कोरोना वायरस की वजह से रोक दिया है। तो दोस्तों आप लोगों का जो मूल्यांकन हो रहा था 10वीं क्लास का वह रोक दिया गया है। और भी यहाँ पे बहुत सारे जानकारी दिए गए, तो सभी बातों को आप ध्यान से सुने और अच्छे से देखिए और वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करिए। तो दोस्तों यहाँ पे प्रथम पॉइंट दिया गया है कि B S E B, B, B S E B ने 10वीं क्लास की इवैल्यूएशन प्रक्रिया को रोक दिया है। 31 मार्च के बाद इवैल्यूएशन प्रक्रिया शुरू करने की नई तरीका घोषित की जाएगी। कोरोना वायरस के मद्देनज़र में यह फैसला लिया गया है। तो दोस्तों आप सभी को तो पता ही होगा कि कोरोना वायरस की वजह से कितने सारी समस्या उत्पन्न हो रहे हैं और कोरोना वायरस की वजह से आप लोगों का रिजल्ट भी थोड़ा लेट से आने वाला है। देश भर में कोरोना वायरस से संक्रमित लोगों की संख्या हर गुजरते दिन के साथ बढ़ रही है। सरकार ने कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए अलर्ट जारी कर दिया है। दिल्ली, बिहार समेत देश के कई राज्यों में 31 मार्च तक लॉकडाउन घोषित कर दिया गया है ताकि कोरोना वायरस से बचाव किया जा सके। राज्य में लॉकडाउन में मद्देनज़र Bihar school examination board B S E B ने 10वीं क्लास की आंसर शीट की इवैल्यूएशन की प्रक्रिया को 31 मार्च तक के लिए रोक दिया गया है। हालात को देखते के बाद इवैल्यूएशन की प्रक्रिया को दोबारा से शुरू किया जाएगा। और यहाँ पे बताया कि बीएसईबी के चेयरमैन आनंद किशोर ने एक स्टेटमेंट में बताया, Matric एग्जाम के लिए कॉपी जांचने की प्रक्रिया को 31 मार्च तक के लिए रद्द कर दिया है। दोबारा दोबारा से इवैल्यूएशन प्रक्रिया शुरू करने से पहले नोटिस जारी किया जाएगा। बता दें कि बिहार में करीब 100 से ज़्यादा इवैल्यूएशन सेंटर्स हैं, जहां 20,000 से ज़्यादा मूल्यांकनकर्ता को नियुक्त किया गया है। और यहाँ पे बताया गया सूत्रों के मुताबिक Bihar school education board BSEB intermediate exam की आंसर शीट की चेकिंग पूरी कर चुका है। इसके अलावा अभी तक 10वीं क्लास की 50% आंसर शीट भी चेक हो रही हो चुकी है। 10वीं क्लास की जो 50% आंसर शीट बची है उनकी चेकिंग को फिलहाल रोक दिया गया है। 31 मार्च के बाद आंसर शीट इवैल्यूएशन की नई तारीख जारी कर दी जाएगी। तो दोस्तों आप लोगों का जो 50% कॉपी चेक हुआ है, 50% जो आप लोगों का कॉपी चेक हो चुका है और 50% फीसदी जो कॉपी बचा हुआ है वह 31 मार्च के बाद चेक होगा। तो थोड़ा सा लेट आप लोगों का रिजल्ट आने वाला है। और यहाँ पे और भी बताया कि 10वीं और 12वीं क्लास का रिजल्ट कब जारी होगा, इस बारे में बोर्ड की तरफ से अभी कोई जानकारी सामने नहीं आई है। बता दें कि पिछले साल बिहार बोर्ड ने इंटरमीडिएट रिजल्ट मार्च के आखिरी में जारी किया था और Matric रिजल्ट अप्रैल में ही अप्रैल महीने के पहले सप्ताह में जारी किया था। दोस्तों पिछले वर्ष हुआ था कि जो आप लोगों का रिजल्ट था, इंटरमीडिएट का रिजल्ट मार्च के अंतिम अंतिम समय में जारी हुआ था इंटर का रिजल्ट, और जो Matric का हुआ था वह अप्रैल महीने के प्रथम सप्ताह में हुआ था। तो लेकिन इस बार ऐसा हो सकता है या नहीं भी हो सकता है, क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से ही बहुत सारे समस्या उत्पन्न हो रहे हैं और कोरोना वायरस की मरीज भी यहाँ पे देखिए बढ़ते ही जा रहे हैं पूरे देश में। तो इसका दवा तो अभी खोज नहीं हुआ है, देखिए आगे क्या होता है। सभी भगवान भरोसे बचे हुए हैं। इस बार 10वीं बोर्ड की परीक्षा 17 फरवरी से शुरू होकर 24 फरवरी तक आयोजित की गई थी। 10वीं की परीक्षा में इस बार करीब 10 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट ने रजिस्टर किया था। वहीं दूसरी ओर 12वीं की बोर्ड की परीक्षा 3 फरवरी को शुरू होकर 13 फरवरी तक दो शिफ्ट में आयोजित की गई थी। और भी यहाँ पे बताया गया है कि बता दें कि बिहार बोर्ड से पहले दूसरे कई बोर्ड भी एग्जाम और इवैल्यूएशन की प्रक्रिया को रद्द कर चुके हैं। कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए यूजीसी ने सभी स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी से हर तरह की एक्टिविटी को रोकने के आदेश दिए हैं। वहीं स्टूडेंट को ऑनलाइन ही पढ़ाई करने की सलाह भी दी गई है। तो दोस्तों, कोरोना वायरस की वजह से बहुत सारी समस्या उत्पन्न हो रहे हैं और जितने भी काम हो रहे थे, कॉपी मूल्यांकन, चेकिंग, ये सब बहुत सारे बंद कर दिया गया है। इकतीस मार्च तक पूरा इंडिया को ब्लॉक डाउन कर दिया गया है, तो लॉकडाउन कर दिया गया है। तो ये पूरा कोरोना वायरस की वजह से हो रहा है। तो आप लोगों का रिजल्ट आने ही वाले हैं, लेकिन थोड़ा लेट से आएगा। तो यही था आपको छोटा सा वीडियो में छोटा सा जानकारी बिहार बोर्ड से संबंधित। तो दोस्तों, आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा ले, ताकि लेटेस्ट आपको बिहार बोर्ड की पल पल की खबरें मिलता रहे बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, आप सभी का दिन शुभ हो।